Hello dear friends, you are most welcome to my YouTube channel Adarsh Institute of English. Dear friends, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Mulk Raj Anand का जो फर्स्ट नॉवल है Untouchable, इसके बारे में। इसे पब्लिश किया गया था 1935 में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इनका जो Untouchable है थोड़ा इसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद डिस्कस करेंगे इस Untouchable नॉवल में बहुत सारे करेक्टर्स हैं, उनमें एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट करेक्टर है Bakha, ये वाला, जो कि इस नॉवल का हीरो है। तो देखते हैं सबसे पहले Untouchable. Untouchable मतलब अछूत। तो ये Mulk Raj Anand का फर्स्ट नॉवल है जो कि ये पब्लिश हुआ था 1935 में, और Mulk Raj Anand जिनका जन्म हुआ था 1905 में और इनकी डेथ हुई थी 2004 में। और this novel was written according to Gandhiji's wishes. ये आप जानते होंगे, जब Mulk Raj Anand इनका जो ये मिले थे गांधी जी से, तो गांधी जी की एक इच्छा थी कि Mulk Raj Anand अछूत के बारे में कोई एक निबंध लिखें। तो उनसे प्रभावित होकर या उनकी इच्छा पूरी करने के लिए उन्होंने इस नॉवल को लिखा। तो देखते हैं इसका character sketch of Bakha, Bakha का character sketch. सबसे पहले इसकी जो फर्स्ट हेडिंग है introduction. Mulk Raj Anand is a great writer of India. He is famous for his novels. अपने नॉवेल्स के लिए वो फेमस हैं। He has written many novels. Untouchable is one of them. It was published in 1935 में। बहुत सारे उन्होंने नॉवल लिखे हैं जिनमें से Untouchable एक है और ये 1935 में पब्लिश किया गया था। There are many characters, बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं इन the novel, novel में। Bakha is one of them, Bakha उनमें से एक है। He is the most important character in the novel. Bakha is the hero of the novel Untouchable. ये Untouchable का एक हीरो है जिसे कि लिखा है Mulk Raj Anand ने। उसके बाद आती है आपकी नेक्स्ट हेडिंग जो कि है एन ओबीडिएंट सन, एक आज्ञाकारी पुत्र। नेक्स्ट हेडिंग है एक आज्ञाकारी पुत्र।
When we study, जब हम स्टडी करते हैं नॉवल Untouchable के लिए, तो हम दी फाइंड that, हम ये पाते हैं कि Bakha is an obedient son, Bakha एक ओबीडियंट सन है। He is always ready, सदैव रेडी रहता है, टू do any work, कोई भी काम करने के लिए तैयार रहता है, ऑर्डर्ड बाय his father, जो उसके पिता उसे ऑर्डर देते हैं। He is very punctual, वह पंचुअल रहता है साफ करने में, the row of public latrines. आपने इस नॉवल को पढ़ा होगा तो पता होगा कि बाखा जो है एक जो लेट्रिन्स होती हैं कतार से बनी होती हैं, उनकी सफाई करने वाला एक सफाई करता है बाखा। तो वही है कि उनकी सफाई करता है because क्योंकि his father has asked him, वह उनकी सफाई करता है क्योंकि उसके पिता ने उससे कहा था not to displease both English and the Indian soldiers, क्योंकि उसने कहा था कि उसके काम से इंग्लिश सोल्जर्स हों या भारतीय सोल्जर्स हों, ये कोई डिस्प्लीज ना हो, अप्रसन्न ना हो उसके काम से। इतना अच्छा से, इतने अच्छे से काम करे कि ये चाहे इंडियन हो या इंग्लिश, इंडियन सोल्जर्स हों या इंग्लिश सोल्जर्स हों, उसके काम से खुश रहें। It was Bakha's goodness, ये बाखा की एक गुडनेस है, अच्छाई है, एज एन ओबीडियंट सन, एक आज्ञाकारी पुत्र के रूप में, that use to bear his father's abuse, जो कि अपने पिता की गालियाँ, अब रिब्यूक्स या अपशब्द सहन करता रहता है, without a single word of opposition, opposition विरोध, बिना कोई एक शब्द विरोध के कहे वह अपने पिता की अब्यूजेज और रिब्यूक्स को सहन करता रहता है। उसके बाद आती है आपकी नेक्स्ट हेडिंग जो कि है एन आइडियल ब्रदर, एक आज्ञाकारी भाई। तो Bakha, Bakha is an ideal brother, Bakha एक आइडियल ब्रदर है। नेक्स्ट पेज देखते हैं इसका। फॉर his younger brother, अपने छोटे भाई, एंड his younger sister, अपने छोटे भाई और अपनी छोटी बहन के लिए बहुत आज्ञाकारी है। Rakha is his younger brother, Rakha उसका छोटा भाई है और सोहनी उसकी छोटी बहन है। The study of the story, इस स्टोरी का जो स्टडी करते हैं, पढ़ते हैं, क्लियरली शोज, ये स्पष्ट रूप से दिखाती है कि Sohni was the dearest to him, Sohni उससे, उसे बहुत प्यारी है या सोहनी उसके बहुत करीब है, मतलब वह अपनी बहन से बहुत प्यार करता है। His heart was totally worried, उसका जो दिमाग था, वो सॉरी हार्ट था, वो पूरी तरह से उसे चोट लगी। When he came to know, जब उसे पता चला कि पंडित कालीनाथ ने had molested his innocent and beautiful sister, के पंडित कालीनाथ ने उसकी सुंदर और इनोसेंट सिस्टर के लिए मोलेस्ट किया है।
Bakha loves his sister very much, Bakha अपनी बहन से बहुत प्रेम करता है। So he decides to take revenge, इसलिए वह बदला लेने के बारे में भी विचार करता है या निश्चय करता है। उसके बाद आती है आपकी नेक्स्ट हेडिंग है, नेक्स्ट हेडिंग है आपकी एज अ ड्यूटीफुल स्वीपर, एक कर्तव्य परायण कह सकते हैं हम, स्वीपर सफाई कर्मी। आफ्टर रीडिंग the novel, इस नॉवल को पढ़ने के बाद में Untouchable, जिसे कि लिखा है Mulk Raj Anand ने, we find हमें पता लगता है Bakha as a perfectly dutiful sweeper, कि बखा जो है पूर्ण रूप से ड्यूटीफुल स्लीपर है, स्वीपर है, एंड क्लीनर और साफ करने वाला है public latrines. He is very careful, वह बहुत सावधान रहता है सफाई करने में the public latrines को। He does the work immediately, वह शीघ्र ही इमीडिएटली वर्क करता है, and, uh, laboriously, laboriously when his father orders, और बड़े लेबर के साथ काम करता है जब उसके पिता उसे अनुमति देते हैं, टू do so, जब उसके पिता उसे ऐसे कर, ऐसा करने की अनुमति देते हैं। He never gives a chance, वह कभी किसी को चांस नहीं देता, फॉर एनीबडीज कंप्लेंट, किसी को शिकायत का या किसी की शिकायत का या अप्रसन्नता का। Havildar Charat Singh was highly impressed by his neat and clean work, जो हविलदार चरत सिंह थे वह उसके साफ सफाई के कारनामे से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस थे। उसके बाद आती है आपकी next heading, his love for Ramcharan sister, उसका रामचरण की बहन से प्रेम। वह जो है एक कैरेक्टर है रामचरण, उसकी बहन से बहुत प्रेम करता है, तो उसके बारे में है वखा, Bakha has much attraction, Bakha को बहुत अधिक आकर्षण होता है या वह बहुत अधिक आकर्षित होता है, and love for Ramcharan sister, और रामचरण की बहन से प्रेम करता है, रामचरण की बहन, बहन के साथ वह बहुत अट्रैक्शन में आ जाता है। His friends often cut joke with him, उसके मित्र प्राय उसका मजाक उड़ाते हैं। When he was going to marry her, जब वह उसे शादी करने का विचार बना रहा था या शादी करने जा रहा था, रामचरण मदर, रामचरण की माँ जो गुलाबो है, could never like, वह कभी पसंद नहीं करती थी, that her daughter should marry with a boy, कि उसकी डॉटर जो है एक ऐसे लड़के से विवाह करे, of the lowest caste of sweeper, जो कि स्वीपर की सबसे लोएस्ट कास्ट का है। She was a hot tempered lady, वह एक, अ, तेज या गुस्से वाले स्वभाव की थी। Who always regarded herself, जो सदैव अपने आप को समझती थी, सुपीरियर श्रेष्ठ टू मैनी अदर वीमेन, दूसरी महिलाओं से अपने आप को श्रेष्ठ मानती थी। Bakha loved her so much, Bakha उसे बहुत प्रेम करता था, बाखा उसे बहुत प्रेम करता था। That he went to Ramcharan home, वह उसे इतना प्रेम करता था कि वह रामचरण के घर भी चला गया। When he was going to be married, when she was going to be married with another young man, जब उसका विवाह किसी दूसरे यंग मैन के साथ हो रहा था, तब बिना कोई परवाह करते हुए जो बाखा था वह रामचरण के घर चला गया। उसके बाद आती है नेक्स्ट हेडिंग कंक्लूजन। कंक्लूजन है आपका, in this way we can say that, इस तरह से ये कहा जा सकता है कि बखा जो है बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है नॉवल Untouchable का, जिसे कि लिखा है Mulk Raj Anand ने, और बखा जो है उस नॉवल का हीरो है। तो my dear friends, ये थी आज की वीडियो character sketch of Bakha. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।